पीजेपी के पूर विधायट सीता रम आदिवासी क्या इसे विजयपूर में उप्चनाओं से पहले बगावत का संकेत माना जाए या फिर ये टिकट पाने के लिए पुर्विधाय की कूरी धमकी है सीता राम आदिवासी टिकट की मांग के साथ ही राम निवास रावत के खिलाब भी मोचा खोल रहे हैं साथ ही सीता राम रावत को बीजेपी में लाने पर भी सवाल खड़े कर रहे हैं कि राम निवास रावत केमिलेट मंतरी बना दिया है भारती जंता पाल्टी ने तो का जरूरत पर रही है थी हमारे पास बहुत सीट है हमारे पास बहुत बढ़ाए गए जोपुर जले की विजयपूर विधान सभा सीट, राम निवास रावद के इस सफिफे के बाद खाली हुई है, जहां जल्धी चुना होने है तय है कि कॉंग्रेस से आए राम निवास रावद यहांसे बीजेपी के उम्मीदवार होंगे तो कॉंग्रेस प्रत्याशी की तलाश में जुटी है कहा तो ये भी जा रहा है कि सीता राम कॉंग्रेस के संपर्ख में है सीता राम आदिवासी के बगावत के बाद तरदेश में सियासी बयान बाजी भी खूब हो रही है और उसका संकेट सीता राम आदिवासिजी ने दे दिया है दल वदलुक और रिष्जियों की वज़ा से इमानदार कारिकरताओं पर भाजपा के जो बीट रही है उसका दर्द वेही जान सकते हैं देखे मुझे लगता है कि आप लोग भी इस वीडियो को देखेंगे पर जो राज्यतिक दल होते हैं वो बहुत मेचौरली और रणीतिक तरीके से चलते हैं और सभाविक है कि उन रणीतियों का खुलासा कई बार वरिष्णेता ना करना चाहते हैं और ना करना चाहिए वो च सीता राम आदिवासी की तरफ से हो रही टिकट की मांग बीजेपी के लिए कितनी मुश्किल पैदा करेगी ये तो तब ही पता चलेगा जब चुनाव की तारीकों का एलान होगा और उम्मिद्वारों के नाम सामने आएंगे फिलहाल कॉंग्रेस की परंपरागत सीट हत्याने की कुशिश कर रही विजेपी के लिए सीता राम आदिवासी का दाउं परेशान करने वाला जरूर है अब सवाल ये है कि विजैपूर की बगावत से कैसे बचेंगे रावत नमस्कार मैं हूं मनुस सेनियो और आज का हमारा मुद्द है विजैपूर में बगावत कैसे बचेंगे रावत ये बात कई दिनों से चल रही थी कि जब लगातार कॉंग्रिस में लोग कॉंग्रिस के लोग भारती जन्ता पार्टी में शामिल होंगे तो भारती जन्ता पार्टी के नेताओं का क्या होगा और विजैपूर उप्चनाओं के पहले वो दिखाई देने लगा हाली में अमरबाडा का उप्चनाओ भी हुआ कमलेश शाह भी कॉंग्रिस से आकर भारती जन्ता पार्टी से चुनाओं जीत गए जीत का अंतर भी आप देख रहें लेकिन ये जो इस्तिक्याब बनी है बगाबत की क्योंकि अभी तो टिकट देना है बहुत सारी बाते होना है इस पीच में सीता राम जैसे और कितने लोग होंगे तो क्या ये मुश्किल बढ़ाएगा आज समझेंगे इस बगाबत को भी लेकिन इस पर चर्चा केना है उतसे पहले तीन वो सवाल जिनकी नस्दीक हम रहने बाले हैने से लगते साथ क्या बिजयपुर में बगाबत से बिगड़ सकता है बीजेपी का सियासी खेग सीता राम की टिकट की मांग से कितने परिशान होंगे राम निवास रावर क्या कॉंग्रेस की टिकट पर चुनाओ लड़ सकते हैं सीता राम आदिवास तो ये वो तीन सवाल है जिनके नस्दीक हम रहने वाले हैं लेकिन मानकर चलिए की काम शुरू हो गया में आजकी मेमान हैं सुमیر सिंह सोलंग की सांसत है राज्य सबास्वा, सांसत आपका बहुत स्वागत है सुमेर जी और साथी राम किशुर दोगने जी है कांगरेस की बिधायक आपका भी बहुत सागत है और हमारे नीजेड सरद्वेदी जी भी हमारे साथ जोड़ रहे है सबसे पहले शरद जी के पास ही मैं चलना चाओंगा शरद जी कही बार इस मुद्धे को लेकर बाते होती रही कि जो आने वाले हैं वो तो आ रहे हैं उनको जगे भी मिल रही है एक उपचुनाओं अमर बाड़ा अभी हमने देखा हलाकि भारती जनता पार्टी जीतने में काम्याब भी रही और आज हम देख रहे थे मुकमंत्री मोहन यादब भी पहुंचे दूसरी तरफ बीडी शर्मा भी पहुंचे और आभार भी मान लिया लेकिन आभार के साथ ये जो प्रभार दिखाई दे रहा है दूसरे आदिवासी नेताओं की तरफ से वो नेता जो खाटी नेता है भारती जनता पार्टी के क्या बिजैपूर चौनोती बनेगा देखे मनुच सबसे एहम बात ये है कि जब से बीजैपी में कॉंग्रेस से आने वाले महमानों का सलसला शुरू हुआ है ये सवाल बीजैपी के लिए बहुत बड़ा होता जा रहा है अब आपकी लड़ाई सिर्फ कॉंग्रेस से नहीं होती बलकि कॉंग्रेस से जो महमान बीजैपी में आते हैं उसकी वज़े से बीजैपी में जो मुश्किलें पैदा होती हैं अब आपको दो-दो मोर्चों पर लड़ना पड़ता है और अगर आप कल्पना कीजे फर्ज कीजे कि सीता राम जी नहीं मानते हैं और वो या तो कॉंग्रेस के टिकेट पर चुनाव भारती जनता पार्टी के लिए नहीं होगा तो यह भारती जनता पार्टी के लिए चुनावती बनने वाली है अब ये क्रम बीजैपी कब तक जारी रखेगी क्यों जारी रखेगी उसकी क्या मजबूरी है उसकी क्या विवस्ता है इसके उत्तर बीजैपी के रणनीतिकार भी शामिल हैं जिसमें जिनोंने चुनाओं में बहुत महत्पूर्ण भूमी का निभाई है और व्यापक जो बीजेपी का एक कारेकरता वर्ग है उसकी निगाह में अब इस पूरी एक्सरसाइज का अर्थ बीजेपी में असंतोष के बीज बोने की तरह है हाला कि बीजेपी टेक अप कर लेती है इन सारी चीजों को लेकिन यह आप बहुत लंबे समय तक आप इस तरह की परिस्थितियों का सामना नहीं कर सकते हैं कि आप हर बार चुनाओं में कॉंग्रेस से लड़े और बीजेपी के भीतर के असंतोष से भी लड़े क्योंकि आपके साथ जो व्यक्ति आया है वह बीजेपी के टिकेट पर चुनाओं लड़ रहा है तो दोधारी तलवार है बीजेपी के लिए वो कैसे निप्टेगी यह बड़ा सरदर्त है मनोज बीजेपी के और सीता राम जी जैसे वरिष्ट नीता जो पहले एक बार आप चुनाओं जीत चुके साथ 2018 में तो यह बताता है कि चुनाओंती आपके सामने बड़ी है कैसे निप्टिंग इन्से देखे मनज सर्व सबसे पहले दो मैं आपको नमश्कार करता हूं मेरा और जितना है और सभी कारीकरता अपने अपनी दावेदारी प्रसुत करते हैं पार्टी के पास में लेकिन पार्टी में स्रेष्ट कारीकरता को पार्टी जगे देती है टिकेट देती है और बाकी हमारे परिवार का मामला होता है अगर टिकेट किसी को दे दिया जाता है तो फिर सब मि पर्टी अंत में जिसके लिए निर्णई लेती है उसके साथ में मिलकर भारती जन्ता पार्टी का एक एक कारिकरता चुनाव लड़ता है और मद्यप्रदेश के अंदर अगर भारती जन्ता पार्टी ने अपना परचम लह रहा है तो इसी दम पर मद्यप्रदेश की 29 की 29 सेटे हमने लोकसभा में भी जीती है और अभी हमने अमरवाडा में भी चुनाव जीता है विधान सभा का उप चुनाव का तो मैं आपको यह कहता हूं कि पार्टी जन्ता पार्टी का प्रत्यक कारिकरता टिकिट मांगता है और मांगन उनका अधिकार है लेकिन अंतम है पार्टी जिसका निनने लेगी उसी निनने पर सभी लोग एक मत होके एक जुट होकर चुनाव लड़ते हैं और चुनाव जीते हैं बो बीजेपी के कारिकरता टिकट मांगते अच्छी बात है जो आपके साथ आ गये वो भी बीजेपी के हैं पर वही तो दिक्कत है ने कि जो बीजेपी से जुड़ा है वो टिकट मांगेगा उसको टिकट नहीं मिलेगा टिकेट उसको मिल जाएगा जो हाली में आ गए और पद्ध भी पा गए अनेक उधारन ऐसे है बारती जन्ता पार्टी के कारिकरता बारती जन्ता पार्टी में जो भी आ गया वो भारती जन्ता पार्टी का कारिकरता है और पार्टी जन्ता पार्टी का कारिकरता होने के नाते टिकेट की दावेदारी करता है और जिसे भी पार्टी टिकेट देग कि पार्टी प्रतिय के कार्व करता उसके लिए संगर्स करेगा। सुमिर जी. जी जी सुमिर जी आब आज सुन पारेंश सरज जी यह जानना चाहे रहे थे कि जो मूल कार करता है भारती जनता पार्टी का वो कैसे डांडस बंदाएगा जी दोगने जी की तरफ चलिए दोगने जी की तरफ फिर हम दूसरे राउंड में लेने के उसे जवाब जी तैयारी है क्या सीता राम जी की आने की वो तो जिस तरह के संकेत दे रहा है मुझे लगता अभी तक ये कॉंग्रेस से भारती जनता पार्टी में आने का सिलसला दिखाई दे रहा था लेकिन क्या बीजेपी से कॉंग्रेस में दिखाई देंगे जी, कहिए करामकसरजी जो इवक्ति जो आजी है तो इसी करें पर आजिए तरह से इसे कुछ भी कांगेस के चीछे कांगेस जीचे की और कांगेस वहां अजी चीची में है इसा कोई भी आजी चला जाए अजी के जाने से पाईटी का बहुत बेड़ शेज नहीं होता है और पांगेस का आपके देखा है कि बजूटी के आपने अवर वर देखी है जो आजी पंद्रा लियाद कूपर से जीचा हुआ था पर आजी तरह से परकात हो यह जब घरकार कर दो इससे पर घरकार हो इससे बात भी नहीर पर आजान आपनी जर्वाद पूल है चलिए ठीक है लेकिन आप में यह जवाब भी जाना चाहा रहा था क्या सीता राम संपर्क में है इससे बाजब करें लिए नाराजी नाराजी का अम लोगों को बिस्कूपा दिलेगा और हमारा सब्सक्राइब बहुत अच्छा आएगा जिए वह सब्सक्राइब हमारे पहारी से लिए जी जी शेर्टे लंबे समय से ये चीज़े देखते रहे हैं आप भी कह रहे हैं कि जो उसको ढांडस कैसे आएगा सवाल ये भी है कि आखर ये जो पाचन क्रिया है इतनी मजबूत कैसे है भारती जन्ता पार्टी की जिसमें बीतर के लोग परिशान होते रहें और जो आने वाले हैं वो खुश होते रहें देखे चुनोतियां बहुत गहरी है बहुत बदल गई हैं इस समय का मनोबल मध्यप्रदेश की बात कर रहा हूं लोग शबादी चुनाओं के बाद तो का मनोबल बहतर हुआ है लेकिन मध्यप्रदेश में कॉंग्रेस में अभी भी जस तरह का वातावरण है वो से लगे एक जिले में जो भौपाल से लगता है वहां के दो कॉंग्रेस विधायक जो हैं वो बीजेपी में जाने के चुक हैं और उनको अभी हरी जंडी नहीं मिली है तो यह घटनाएं हैं यह घटनाएं बता रही हैं कि यह क्रम निरंतर जारी रखना अगर बीजेपी चाहे तो यह निरंतर जारी रह सकता है लेकिन जो सवाल मैंने सोलंकी जी से किया था सोलंकी जी वहले ही राज्ये स plupart में हैं लेकिन कल हो सकता है कि और क्योंकि जैसा इस बार लोकसभा चुनाव लड़वाया तो ही क्योंकि इनकी पार्टी दõंदिजिस से उनको चुनाव लड़ना है या वो लड़ चुके हैं वही उनकी पार्टी में आगया अब सोलंकी जी को मुस्कुराना तो है ही क्योंकि इनकी पार्टी का मसला इनको ये भी बड़े मंद से कहना आए की जो बीजेपी में आता है वो दिल में समा जाता है लेकिन कैसे सीता राम जी से पूछिए ना कि वो क्या करें हैं इस समय क्या वो राम निवास रावज जी को मतब माथे का मुकुट मान के आगे बढ़ें उनके सीने पर इस समय कितनी तकलीफ का एक मंदर घूम रहा होगा तो यह सारी चीजें जो प्रै नहीं जाते हैं तो वो अपने साथ चुनोतियां लेकर आती है और बीजेपी के लिए ये पूरा मसला एक बड़ी चुनोती लेकर आ रहा है जो कब किसी बड़े विस्फोर्ट की तरह फूट पड़े कहना बहुत कठीन है मनुझ सुमीर जी अभी शरच जी का सवाल आप से यही था और मैं भी उसी सवाल पर आपके पास आना चाहूंगा कि जो लोग आपके हैं वो कैसे डांड़त मान दे आकर कब तक कहीं कोई रास्ता तो होगा इसका कहीं तो कुछ बिराम लगाने ही पड़ेगा जो आ रहे हैं वो समाते चले जा रहे हैं और यही चुनोती आग जो भी आएगा उसके लिए जगे हैं दिल में भी जगे हैं और पार्टी में भी जगे हैं ऐसी तो कोई बात है नहीं भारती जनता पार्टी का कारेकरताओं का जो विस्तार करने का काम है वो निरंतर जारी है और अगर कोई सच्छा से यह कहता है कि मैं भारती जनता प्रवाटी को में जॉइन करना चाहता हूं और उसकी अगर इच्छा से वो आ रहा है तो भारती जनता पार्टी का परिवार उसका हरदी का भिनन्दन करता है और स्वागत करता है यहां एक अनुसासन बना हुआ है संघठन जो निर्णे लेता है वो सब के लिए सबी कारी करताओं के लिए समान रूप से सर्वमानने होता है और हर कारी करता इस बात को मानता है और कांग्रेस जिसी इस्ति भारती जनता पार्टी में थोड़ी है कांग्रेस में कमलनाज जी की पार्टी अलग है दिग्विजेई सिंग जी की पार्टी अलग है आभी वर्तमान प्रदेश अध्यक्स जी का अपना अलग रास्ता है लेकिन भारती जनता पार्टी में ऐसा नहीं है सिताराम जी जैसे लोग जो हैं सवर्तों उनके सुनाई देने लगे हैं तो इसका मतलब यह है कि आगे और भी आबाजन निकलेंगी किस-किस की आबाद दबाएंगे पूरा देश मानता है और मध्यप्रदेश का नेतरत्व अगर कोई निर्णे लेता है तो उसको भी पूरा मध्यप्रदेश मानता है हमारे सिताराम आदिवाशी जी मैं उनसे कही बार मिला हूं हमारे बहुत वरिष्ट और सुल्जय हुए कारिकर्टा के साथ साथ वह अमारे नेता भी है उसमें कोई दोब स्कूरौ करज़ सकते हैं जो निनरणई पर चुनाव blijft हैं भारति-जन्तापटी में ऐसा कुछ भी नहीं है कि तो अंग्रेस में हो सकता है की महां लग-लग-सूर फे कि राधिस चंगतम सकता है जब कर दोगने जी कहीं आपको भी सोचना तो पड़ेगा आकर कब तक जाते रहेंगे लोग-थे-खे-बस Uh booster के बारे में बात नहीं कर रहा हूं लेकिन कारकर्टा को समालना तो पड़ेगा ऐसे जाते रहेंगे तो फिर हो गया काम हमार बाड़ा अभी अभी आपके हाथ से गया अभी जी कारकर्टा कांग्रेस के साथ है कोई इसी को चिंता की बात नहीं है और यह समय है समय के साथ आपने अभी तथकाल देखा है अभी आपने यहां जो मैं बताया पेले भी यहां का जो अमरवाणा सीट का जो आया है वह देख लेती है कि वह केंडियेट पंदरह आया तो इस तरह की परिस्टि यहां भी बनना है और कांग्रेस सतरक है कांग्रेस अच्छा केंडियेट लेके आएगी और विजयापूर जीते तो है कांग्रेस ही है और कांग्रेस को सपोर्ट करती है और वह के हमारे जुक्ता करता है जुक्ता करेंगे आपकी कोई चिंता लगी है किसी को रोखना नहीं है जो जा रहाíamos जाने जाने वालों के और इसे बाद भी तो इसके लिए क्या कर सकते हैं जिर प्रदेश अपड्र के साथ खड़े ना दोगने साब जी जी सरद जी आप तो खड़े हुए हैं ना पार्टी के साथ आप तो पार्टी के साथ है ना सर आपके सामने खड़े बिल्कुल बोल रहे हैं पार्टी के सामने जी यह कामने बोलने वाले कई चले गए जी जी हमारे इंटर्वियू में बोलते थे कि हम तो हमारा जीना यहा जब लोग बाचपा के लोग राते थे और अभी भी आते हैं कि अभी अभी आए सालसन परें लोग दुसरे इस्टेटों में आए तो यह राजडेतिक नेचर है अगर किसी को सवार्थ बस जाना है तो जाएगा उसको रोग भी नहीं सकते क्या करोगे जब असकी कोई कर सकता ह क्या क्या अगर मारो जाने वाला है चले जाए करें क्या उसके लिए तीन कांग्रिस के भीतर भी एक रणीती तो तै करना पड़ेगा आखिर कब तक जाते रहेंगे आज भी कुछ घटना करा मैंसे घटेत हुए जिसमें कारकरता सीधे तोर पर अलका लामा जी यहां पहुं कि लामा जी और वो लेकिन इससे मैं एड इसलिए करना चाह रहा हूं कि आखिर कब तक कोई तो व्यक्ति आए सामने रोखने वाला कि शरत जी मनोज एक बात होती है जो प्रलोवन की होती है और आउसरवादिता की होती है यहां कोई स्पीड ब्रेकर नहीं होता कॉंग्रेस से लोग बिना स्पीड ब्रेकर के क्योंकि ना उन पर न्यतिक्ता का बंधन है कोई न उन पर अंतरात्मा का कोई बंधन है ऐसा नहीं है कि कॉंग्रेस में ऐसे नेताओं की कमी अभी भी है जो तमाम प्रलोभन के बाद भी कॉंग्रेस में खड़े हैं लेकिन वह बहुत कम जैसे ही आउसर आता है राम निवास रावत जी के बारे में किस ने सोचा था इतने बड़े कद के नेता ग्वालियर चंबल के जिनका जीना यहां मरना यहां कॉंग्रेस में ही था वो चले गए दूसरी तरफ बीजेपी है जहां एक आउसर की बात है कि आउसर वादिता है कि आजाओ भाईया हमें फाइदा हो जाएगा मंत्री पद आपका इंतजार कर रहा है तो न जाने वालों के लिए कोई स्पीड ब्रेकर है न बीजेपी में पहुंचने वालों न बीजेपी में कोई स्पीड ब्रेकर है दोनों ही पार्टियों ने अपने स्पीड ब्रेकर जैस चमक रही होंगी वो सूत्र ढूंड रहे होंगे कि यार पता करो ना रावज जी ने किसके जरीए अप्रोच किया यार यह बढ़िया यार सीधे केविनेट मंत्री में चले गए कमलेशा भी चले गए तो आखें दोनों तरफ से चमकती हैं बीजेपी को यह लगता है कि उसने उस रीजन की लीडर्शिप खतम कर दी और कॉंग्रेस में यह लगता आगी वही है अपन ने बहतरीन कैश करा लिया अब सुमेर जी जैसे व्यक्ती जो है युवा है अभी वो इंतिजार करते रहेंगे क्योंकि कॉंग्रेस से आने वाले बढ़ते चले जाएंगे शरी जी लेकिन अभी हम जो जिस तरह से देख रहे हैं जैसे सीता राम कह रहे थे कि साथ हजार वोटर आदिवासी मेरे साथ है उनके साथ तो कुल मिरा कर पच्चीस हजार है जाती की राजनीती भी होगी और जब चंबल वालियर की तरफ हम जाते है तो वहां की राजनीती जातीगत समीकर्णों के आधार पर चलती रही जीता राम यदि भविस में ऐसा कदम उठा लेते जिसकी तरफ वो इशारा कर रहा है तो क्या बास्तब में बहुत बड़े चुनौती हमार बाड़ा में जीत का अंतर बहुत जादे नहीं रहा देखे चंबल के लिए कहा जाता है कि चंबल नदी के पानी में बगावत की महक हमेशा रही है और उसका स्वाद भी बगावत का है वहाँ जरासी भी कोई चूक होती है तो व्यक्ति के बारे में अब तो वह स्थितिया नहीं है लेकिन एक समय यह कहा जाता था कि उसको देर नहीं लगती थी बंदूक लेकर बीहड़ में पूछ जाने के लिए और आज भी हमने देखा है कि चंबल में एक अलग तासीर है एक अलग मिजाज है वहाँ और यही वज़े है कि इमर्ती देवी अपनी तमाम कोशिशों के बाद भी वहाँ अभी स्ट्रगल ही कर रही है जब से उन्होंने पाला बदला है और कॉंग्रिस से वो बीजेपी में आई है तो गौलियर चंबल की तासीर मुक्तलिफ है भिन है और यही वज़े है कि वहाँ से बड़े-बड़े उलट फेर भी राजनीती के हमने देखे हैं गुना सीट 2019 इसका एक बड़ा उदाहरण है तो गौलियर चंबल की तासीर को आप अलग रखिये और यही वज़े ह करता है विजयपूर का रण जो है वो बहुत रोमांचक होगा और एड़ी चोटी का जोर लगाना पड़ेगा बीजेपी को वहां से और राम निवास रावज जी को दुबारा विदान सभा में पहुंचने के लिए सुमिर जी जातिगत समीकरणों की भी बता दिया है सीता राम जी ने उन्होंने गिना भी दिया कितने लोग उनके साथ है राम किसर दोगने जी आप से समझ लेता हूं साय सुमिर जी दिखाई नहीं दे रहे हैं क्या समीकरण होंगे जीत के जीत के जीत के समाज जी की समीकरण जो है बिरोध कर रहे है वहां तो निची दिखाई पीज़पी को उसका खामिया जब गतना तो पड़े गई और बिल्कुर वह इस ताई वह चलिए सर बहुत धने बाद आपका बहुत धने बाद रामकिसुर दोगने जी आप में रसाँ जुड़े साथी समीर जी आप में रसाँ जुड़े शरज जी हमारे साँ जुड़े आप तीनों का बहुत धने बाद लेकिन उप चुनाओ की फिर एक तैयारी है लेकिन इस बार कुछ अलग अलग इसलिए है कि हम विजैपूर सीट की बात कर रहे हैं जो लगातार कॉंग्रिस का गड़ रही है राम निवास रावत महां से चुनाओ जीतते रहें यदि जो जार अठारा को छोड़ दिया जाए तो ऐसे में वही व्यक्ति जो एक बार चुनाओ जीता और भारती जनता पार्टी छोड़ कर जिस तरह वो इश चतिज गड़ाज का मुद्धा चतिज गड़िया उलम्पिक पर स्यासी टिक पिक न्यू जैट सरद्विदी के साथ नमस्कार